jai mata di मित्रों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल meripyarikalkamaa में। मित्रों, आज का जो हमारा विषय है वो ये है कि क्या-क्या घटनाएं आपके जीवन में घटती हैं जब आप माता काली की पूजा करते हो। माता काली जो बहुत ही ममतामयी है और कलयुग की सबसे जागृत शक्ति ही माता काली हैं, जिनके अलग-अलग रूप हैं। वे ही महाकाली हैं, वे ही माँ काली हैं और वे ही शमशान काली हैं। तो इस प्रकार इनके बहुत सारे रूप हैं। इन रूपों में ही माँ विराजमान है और माता काली अलग-अलग रूपों में अलग-अलग कार्य करती हैं। और मित्रों, माँ को दो रूपों में पूजा जाता है। एक माँ का उग्र रूप है और एक माता का सौम्य स्वरूप है। तो जो माँ का ये उग्र रूप है वो तांत्रिकों के द्वारा ही पूजा जाता है, क्योंकि वे माँ के उग्र रूप की पूजा करते हैं। जैसे माता शमशान काली जो शमशान में वास करती हैं, तो उनका जो रूप है वो बहुत ही ज़्यादा उग्र माना जाता है। जिस रूप में उन्होंने चंड मुंड का संहार किया था, दुष्टों का संहार करने वाला वो रूप है। लेकिन जो गृहस्थ व्यक्ति हैं, अपने घर में माता को पूजना चाहते हैं, तो उन्हें माँ के सौम्य स्वरूप की ही पूजा करनी चाहिए। घर में भी माँ का सौम्य रूप रखें, जिससे आपके घर में सुख समृद्धि होगी, धन धान्य की कमी नहीं रहेगी, संतान उत्पत्ति होगी। तो जो आपके कार्य हैं वो नहीं रुकेंगे, सब कार्य आपके बनेंगे और आप सब कुछ पाने में सक्षम हो जाते हो यदि आप माँ काली की सही तरीके से पूजा करते हो। कुछ कुछ लोगों ने माँ की छवि को बिगाड़ रखा है, जिससे माँ काली को पूजने से व्यक्ति डरते हैं कि घर में माँ काली को नहीं पूजते, और यदि कोई माता काली की पूजा करता भी है तो उसे विरोध का भी सामना करना पड़ता है। और ये मैंने स्वयं देखा है किसी की बात पर, लेकिन हमने कभी ध्यान नहीं दिया, सिर्फ अपनी माँ पर ध्यान दिया है। तो उनका असीम प्रेम भी हमें प्राप्त हुआ है। तो जब आप माता काली की सेवा में होते हो तो सबसे पहले आपको जो परिवर्तन देखने को मिलता है वो होता है क्रोध का आना। आपको क्रोध आना प्रारंभ हो जाता है। और मित्रों, वो क्रोध ऐसे ही नहीं आता, वो जब प्रारंभ होता है जब माँ की ऊर्जा आप में विद्यमान हो जाती है, ऊर्जा आप तक आनी शुरू हो जाती है, जुड़ जाते हो आप माँ भगवती से। तो जिस भी देवता की आप पूजा करते हो तो उसके गुण भी आप में प्रारंभ हो जाते हैं आने। वे गुण जैसे कि बाबा भोलेनाथ के जो भगत हैं तो उनमें बाबा भोलेनाथ के गुण आएंगे, और जो भी जिनके हैं तो ये माना जाता है कि जब हम उनकी सेवा में होते हैं तो उनके गुण हम में आते हैं। ऐसे ही माता काली के तो प्रारंभ में काफ़ी क्रोध हमें देखने को मिलता है।
और सत्य आप बोलते हो, झूठ आपको बर्दाश्त नहीं होता। यदि कोई षड्यंत्र करता है, झूठ बोलता है, तो उस समय आपके क्रोध की कोई सीमा नहीं रहती। आप ऐसी चीज़ें जो अन्याय हो, झूठ हो, षड्यंत्र हो, गलत हो, तो आप बर्दाश्त नहीं कर पाते। ये सब आपको देखने को मिलता है। और जब आप mata kali की पूजा करते हो तो जो नकारात्मक ऊर्जा आपके शरीर में होती है, एक स्थान पर वो बैठी हुई होती है, कोई भी स्थान वो अपना ले लेती है, वो चुपचाप वहाँ बैठी रहती है, उसका कोई लक्षण भी आपको दिखाई नहीं देता, सिर्फ आप बीमार रहते हो, दर्द आपको वो देती है। तो नकारात्मक ऊर्जा mata kali की पूजा के प्रभाव से निकलनी प्रारंभ हो जाती है। आप जो डॉक्टर के चक्कर लगा रहे थे और आपको पता भी नहीं था कि हम किस कारण से बीमार हैं, परेशान हैं, हम ठीक ही नहीं होते, तो वो चीज़ आपकी ठीक होती है, क्योंकि जो नकारात्मक ऊर्जा आपसे जुड़ी हुई होती है, आपको नुकसान पहुंचाती है, वो बाहर निकलनी प्रारंभ हो जाती है, क्योंकि वो वहाँ पर टिक नहीं पाती जहाँ उसने अपना स्थान बना रखा था। और मित्रों, जब आप mata kali की सेवा करते हो तो आपका एक आकर्षण भगवान शिव की तरफ बढ़ जाता है। आप भगवान शिव से प्रेम करते हो, उनकी पूजा करना चाहते हो, तो ये भी आपको देखने को मिलता है। और जब आप mata kali की सेवा में होते हो तो आपके रोंगटे खड़े होने प्रारंभ हो जाते हैं, एक बॉडी में वाइब्रेशन शुरू हो जाती है। जब भी आप पूजा में बैठते हो या mata kali का जिक्र कहीं हो रहा हो, उनके Bhajan चल रहे हो, तो वाइब्रेशन आप में होने लगती है। और कभी-कभी तो आप बैठे-बैठे आगे पीछे हिलना प्रारंभ कर देते हो, क्योंकि ऊर्जा का प्रभाव उस वक्त काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उसके वेग से आपको ये सब कुछ देखने को मिलता है। तो मित्रों, ये सब घटनाएं आपके जीवन में होती है जब आप mata kali की पूजा करते हो। और प्रारंभ में तो आप इन चीज़ों से परेशान हो जाते हो, आपके समझ में ही नहीं आता कि ये परिवर्तन कैसे आए और हमारे साथ ये सब कुछ क्या हो रहा है। ऐसे बहुत से अनुभव हैं जो आपको समय के साथ मिलते हैं। जैसे जैसे आप माँ की पूजा बढ़ाते हो, आप मंत्र जाप बढ़ाते हो, तो ऐसे ऐसे ही आपको अनुभव भी होने प्रारंभ हो जाते हैं। और कभी-कभी ऐसे अनुभव भी होते हैं जिससे हम डर जाते हैं, लेकिन वो ममतामयी mata kali है जो अपने बच्चों का सदैव भला ही करती हैं। तो मित्रों, आप अपनी पूजा में लगे रहें और इन अनुभवों को महसूस करें। अब मैं अपनी बात को यहीं समाप्त करती हूँ और मिलती हूँ आपसे एक नई जानकारी के साथ। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे channel ko subscribe करें और वीडियो को लाइक करें। अब मैं मिलती हूँ एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए jai mata di, har har Mahadev.